मैंने अपने बच्चे को ये वाला खिलौना दिया और इससे उसका मन भी भर गया और इसको खेल लिया, तो अब ये उतना ज़्यादा उसके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। और अभी मैं उसे कुछ दिन पहले ये मैंने दिलवाया था ये वाला खिलौना, और उससे भी इसने खेल लिया और काफ़ी दिन खेला, बहुत एक्साइटेड होके खेला, लेकिन अब वो इसे छूता भी नहीं है। अभी मैंने उसे एक लेटेस्ट खिलौना दिलवाया है ये वाला, तो, तो ये वाला अभी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मेरे कहने का मतलब ये है कि स्किल्स जो हमारे अंदर होती है वो समय के साथ साथ पुरानी होती जाती है और उस स्किल्स को काफ़ी लोग कॉपी कर लेते हैं। ऐसा ही हमारे साथ होता है, यानी इंसान का नेचर है कि कोई चीज़ उसके पास होती है, अगर वो उसको सही तरीके से उसमें यूनिक चीजें नहीं लाता, उसको सही तरीके से नहीं रखता, तो वो आउटडेटेड हो जाती है, यानी पुरानी हो जाती है और उस तरह की काफी चीजें काफी लोगों के पास आ जाती हैं, तो हमारे अंदर कुछ यूनिक नहीं रह जाता। यानी जो स्किल्स हमने सीखी हैं वही स्किल्स हमारी पूरी टीम के पास है, तो मेरा प्रमोशन इतनी जल्दी नहीं हुआ क्योंकि मेरी टीम में दस लोग हैं और दसों के पास वही क्वालिटी है, वही स्किल्स है जो मेरे पास है। यहां पर मुझे क्या करना चाहिए? यहां पर क्या होता है कि जो स्किल्स हमारे पास है उसको हम अपडेट करते चलें, समय के साथ अपडेट करते चलें। जैसे कि आपका मोबाइल है, आपके मोबाइल में आप देखते हैं हर छह महीने पर उसका जो एंड्रॉइड है नया वर्जन आ जाता है, अपडेट के लिए बोलता है। या किसी भी कंपनी का अगर मोबाइल है तो उस कंपनी का स्पेशल कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है वो अपडेट के लिए बोलता है। जितने भी एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं, ऐप्स यूज कर रहे हैं, वो सभी में अपडेट आता रहता है दो तीन महीने बाद, छह महीने बाद। और आपकी कंपनी का जो सॉफ्टवेयर है, जो सेल्स वाला ऐप्स है आपके फोन में, आपने देखा होगा वो भी अपडेट होता है तीन से चार महीने बाद, छह महीने बाद उसमें कुछ ना कुछ अपडेट आता है। तो अपडेट होता क्या है? अपडेट होता है उसमें कोई नई चीज और जोड़ दो, जिससे वो पुरानी चीज तो अच्छी है ही है, उसमें कई नई चीज और जोड़ देंगे तो उससे क्या होता है, वो और परफॉर्मेंस उसकी बेटर हो जाती है, बेटर परफॉर्म करने लगता है। ऐसे ही होता है हमारे साथ कि हम जब इस जॉब में आए थे तो हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स होती हैं जिसकी वजह से हमें वो जॉब मिली थी। हमारा एचआर खुश था कि हमने एक अच्छे बंदे को, एक हीरे को तलाश के जॉब दी है। लेकिन समय के साथ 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 हम जब अपने स्किल्स में, अपनी नॉलेज में अपडेट नहीं करते हैं तो हमारे पास वही स्किल्स, वही नॉलेज रहती है जो समय के साथ पुरानी होती जाती है। मार्केट में इतना सारा आइडिया आता है, जैसे ही हमें पता लगता है, जैसे ही हमारे जैसे सेल्स वालों को पता लगता है, हम उसको कॉपी कर लेते हैं और वही आइडिया अपनी टेरिटरी में चलाते हैं। लेकिन कुछ दिनों बाद हमारी टेरिटरी के लोग, लोगों को भी और हमारे कॉम्पिटिटर को भी वो स्किल्स पता चल जाती है, वो ट्रिक पता चल जाती है, तो वो भी अपडेट कर लेता है अपने आप को।
यानी हर कोई अपडेट कर रहा है। तो आपकी जो स्किल्स है, जो कंप्यूटर स्किल्स है, जो sales स्किल्स है, जो कम्युनिकेशन का तरीका है, जो पहनने का तरीका है, प्रेजेंट करने का तरीका है, उसमें हमेशा अपडेट आना चाहिए। और ये बहुत जरूरी है आज के दौर में, जबकि इंफॉर्मेशन हर किसी के पकड़ में है। जब मैंने इस कैरियर को स्टार्ट किया था तो मुझे याद है कि यूट्यूब चैनल जो मार्केटिंग और सेल्स पे थे वो अंग्रेजों के थे, यानी इंग्लिश में कंटेंट होते थे। तो उसको समझना, यानी उसकी जो लैंग्वेज है अच्छी तरह से समझना थोड़ा सा कठिन होता था। लेकिन आज के डेट में देखें तो इंफॉर्मेशन सबके पास है, आप मार्केटिंग सेल्स के बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे और अच्छे अच्छे मिल जाएंगे। मार्केट के जो धुरंधर हैं उन्होंने चैनल बना रखे हैं, अच्छी नॉलेज देते हैं, किताबी ज्ञान के साथ एक्सपीरियंस वाली नॉलेज देते हैं। तो आज के समय में स्किल्स को और भी तेजी से अपडेट करना पड़ रहा है, क्योंकि आप भी वीडियो देख रहे हैं, सीख रहे हैं, मार्केट में एक्सपीरियंस लेके सीख रहे हैं, और आपका जो कॉम्पिटिटर है वो भी कहीं ना कहीं वीडियो देख के सीख रहा है और मार्केट में एक्सपीरियंस लेके सीख रहा है। तो अगर आप मान के चलिए, आप ये सपोज कीजिए कि मैं एक साल तक मेरे को जो आता है मैं वैसे ही काम करूंगा, तो आप पीछे हो जाएंगे, क्योंकि जो आपका कॉम्पिटिटर है वो हर तीन चार महीने पर कुछ नया सीख रहा है, कुछ नई टेक्निक लगा रहा है जिससे प्रोडक्ट की सेल बढ़े, नए आउटलेट फाइंड आउट कर रहा है। ट्रिक, सबसे पहले हमारे दिमाग में ट्रिक आती है, फिर हम उस पर काम करते हैं और फिर उसको इंप्लीमेंट करते हैं मार्केट में। वहां से जब रिजल्ट आता है तब हम उसको और अच्छी तरह से इंप्लीमेंट करते हैं, सीखते हैं और इंप्लीमेंट करते हैं। तो जितनी भी आपकी स्किल्स है, जैसे आपका रिज्यूमे है, अब तक आपको आपने कई सारे रिज्यूमे बना लिए होंगे। पहला रिज्यूमे बनाया होगा वो आपको अच्छा लगता होगा, लेकिन तीन से चार महीने बाद, छह महीने बाद वो भी ऐसा लगता होगा यार ये उतना बढ़िया नहीं है। आपने फिर रिज्यूमे बनाया, अब की बार बहुत अच्छा है, फिर छह महीने बाद ऐसा लगता है। तो हर चीज ऐसे ही जो आपका एम्प्लॉयर है, एचआर है ना, उसको भी लगता है। जब उसने आपको हायर किया था तब उसको लगा था कि बहुत धांसू हमने बंदा चुन लिया, लेकिन छह महीने बाद उसको फिर आपके अंदर की क्वालिटी नजर नहीं आती। तो अपनी जो क्वालिटी है, अपनी जो स्किल्स है, अपना जो कम्युनिकेशन है, वो इंप्रूव करना है। और ये कई रूप में हो सकता है। एक तो या तो टारगेट आप कर रहे हैं, ये भी एक स्किल्स है जिससे सभी लोगों की नजरों में आप हैं हमेशा, या आपके बेचने का तरीका यूनिक है, आपके साथ कोई भी सीनियर आता है वो आपकी तारीफ करता है और दस लोगों को और बताता है और आपको जो एग्जाम्पल अपनी टीम को बताता है, या ट्रेनिंग ट्रेनिंग के दौरान भी ऐसे बंदों को की कुछ बातें बताई जाती हैं ताकि और लोग सीख सकें।
तो कुछ ना कुछ आपको करना होगा, या तो प्रोडक्ट टारगेट पूरा करना होगा या कुछ यूनिक करना होगा जो आपकी जॉब से रिलेटेड हो। तो हमेशा इंप्रूव करते रहेंगे और इंटरव्यू भी हमेशा टफ होता जाता है। जो इंटरव्यू आपने एक साल पहले दिया था, अब आगे उसी पोस्ट के लिए इंटरव्यू देंगे तो उसमें कुछ अलग पूछा जाएगा, कुछ चीजें जोड़ी जाएँगी। इसी तरह से अगर आपको एम्प्लॉयर की नजर में रहना है और अपनी सैलरी को और इस लाइन में बहुत ऊंचाई तक जाना है, बहुत आगे तक जाना है, तो आपको निरंतर अपने अंदर इंप्लीमेंट करना होगा। अब कई लोग कहेंगे कि क्या इंप्लीमेंट करें, मुझे तो लैपटॉप चलाना आता है, कंप्यूटर चलाना आता है, मेल भेजना आता है, प्रेजेंटेशन आती है, सेल्स आती है पूरी, तो मैं क्या करूं? हर एक आदमी, मैं मतलब कोई भी ट्रेनर होगा वो जो भी चीज बताता है वो काफी सारे लोगों पर इंप्लीमेंट होती है, लेकिन हर एक बंदे के लिए पर्टिकुलर कुछ ऐसी चीज बनाने के लिए उस बंदे को खुद सोचना पड़ेगा, उस आदमी को खुद सोचना पड़ेगा कि मैं कहां पर पिछड़ रहा हूं जिसकी वजह से मेरी सैलरी नहीं बढ़ रही, मेरी ग्रोथ नहीं हो रही, मेरा टारगेट नहीं हो रहा, मेरे डिस्ट्रीब्यूटर नहीं बन रहे, मुझसे रिटेलर कन्वर्ट नहीं हो रहा। तो वहां से फाइंड आउट होगा प्रॉब्लम क्या है, उस प्रॉब्लम को कॉपी पर लिख लीजिए और फिर उसका सॉल्यूशन बनाइए कि इसका कुछ इंटरनेट पर सॉल्यूशन हो जाएगा, कुछ मैं किसी से सीख सकता हूं, कुछ मैं शीशे के सामने जाके प्रैक्टिस करूंगा, कुछ मैं प्रैक्टिस करने का जो भी तरीका है वो अपनाऊंगा। तो आपको ये चीज जरूर करना चाहिए और मेरा दावा है कि बहुत ज-, अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको, बहुत अच्छा। और मैं वही बात बताता हूं जो प्रैक्टिकली मैंने की है। और मेरे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर करिए और अपने फ्रेंड सर्कल में मेरे चैनल को जरूर शेयर करें और वीडियो को भी जरूर शेयर करें।